नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों मैं अजीत आपके लिए इस वीडियो में भूगोल के पार्ट टू के क्वेश्चंस लेकर आया हूं। इस वीडियो में भी आपके लिए 100 क्वेश्चन दे रहा हूं। मैं 1000 क्वेश्चंस में से आपके लिए ये दूसरा पार्ट प्रोवाइड कर रहा हूं। आगे की सीरीज चलती रहेगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए, जिससे जब भी मैं ऑफलाइन वीडियो अपलोड करूं आपको मिल जाए। और कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा कि वीडियो आपके लिए कैसा लगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। सबसे पहला प्रश्न, इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल कौन सा है? तो इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल है हरिके बैराज। अंकलेश्वर किस चीज़ के लिए जाना जाता है? तो अंकलेश्वर जो है कोयला उत्पादन के लिए और तेल के, कोयला के निर्यात के लिए और तेल उत्पादन दोनों के लिए जाना जाता है। अलमाटी बांध किस नदी पर है? तो अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर है। यहाँ पर अगले प्रश्न चलते हैं। उत्तरांचल की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति कौन सी है? तो उत्तरांचल की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति जो है जौनसारी है। उत्पादन की दृष्टि से भारत की प्रमुख खाद्य फसल क्या है? तो उत्पादन की दृष्टि से भारत की प्रमुख खाद्य फसल चावल है। ऊर्जा की, ऊर्जा का अपारंपरिक स्रोत कौन सा है? तो ऊर्जा का अपारंपरिक स्रोत जिसको प्राचीन काल से आप यूज नहीं कर रहे हैं, आप उसको अभी के अभी यूज करना शुरू कर रहे हैं, तो यानी कि वो पारंपरिक नहीं है, अपारंपरिक है। तो यहां पर बायोगैस सही उत्तर हो जाएगा। उर्वरक कॉम्प्लेक्स पारादीप फॉस्फेट लिमिटेड किस राज्य में है? तो पारादीप फॉस्फेट लिमिटेड जो है उड़ीसा राज्य में स्थित है। ऊपरी ब्रह्मपुत्र घाटी में पाया जाने वाला मुख्य खनिज कौन सा है? तो ऊपरी ब्रह्मपुत्र घाटी में पेट्रोलियम खनिज पाया जाता है। ऋतु प्रवास की क्रिया कौन करते हैं? तो भूटिया जनजाति के लोग जो हैं ऋतु प्रवास की क्रिया करते हैं। ओबरा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ओबरा जो है एक ऊष्मीय शक्ति केंद्र है। राइट आंसर हो जाएगा ऊष्मीय शक्ति केंद्र है ओबरा। कांडला किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कांडला जो है निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र है, जहां से निर्यात किया जाता है, आयात भी किया जाता है, मोस्टली निर्यात किया जाता है। किस एक वर्ष को भारतीय जनसंख्या के इतिहास में महान विभाजक वर्ष कहा गया है? तो 1921 वर्ष जो था भारतीय जनसंख्या में महान विभाजक वर्ष के रूप में जाना जाता है। किस खेती के लिए काट छांट अनिवार्य अंग होता है? तो चाय की खेती के लिए काट छांट अनिवार्य अंग होता है। नई नई पत्तियां जो आती हैं उनको चुन के निकालना पड़ता है, तब फिर दूसरी पत्तियां उसमें आती है, यानी कि काट छांट अनिवार्य है। किस प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति है? तो राजस्थान में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति है। किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या सर्वाधिक है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या सर्वाधिक है। किस स्थान पर नाभिकीय शक्ति स्टेशन है? तो तारापुर में नाभिकीय शक्ति स्टेशन है।
किसको भारत में नकदी फसल माना जाता है? तो प्याज एक भारत में नकदी फसल के रूप में जानी जाती है। ऑप्शनल क्वेश्चन है, डायरेक्ट वन लाइनर में लेकर आया हूं, यहां पर आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग चुनना पड़ेगा। कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस करा पाऊँ इसीलिए वन लाइनर लेकर आया हूं। इसके चार ऑप्शन मैंने हटा दिए हैं, डायरेक्ट आंसर आपको बता रहा हूं। कॉफ़ी का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो कॉफ़ी का सबसे अधिक उत्पादन कर्नाटक राज्य में होता है। कोजेनोट्रिक्स विद्युत परियोजना कहां पर है? तो कोजेनोट्रिक्स विद्युत परियोजना कर्नाटक में है। लोहे के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र कौन सा है? तो कुद्रेमुख लोहे के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र है। कौन सा राज्य भारत में सबसे अधिक मैंगनीज पैदा करता है? तो ओडिशा राज्य भारत में सबसे अधिक मैंगनीज पैदा करता है। कौन सा राज्य शहतूत उत्पादन में आगे है? तो कर्नाटक जो है शहतूत उत्पादन में आगे है। कौन सा स्थान ता कशीदाकारी या चिकनकारी की शैली के लिए प्रसिद्ध है? तो कशीदाकारी और चिकनकारी शैली के लिए उत्तर प्रदेश का लखनऊ फेमस है। कौन सी नहर पश्चिम बंगाल में स्थित है? पश्चिम बंग में, तो इंडन नहर पश्चिम बंग में स्थित है। कौन सा क्षेत्र ज्वारीय ऊर्जा का उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र कहलाता है? तो खंबात की खाड़ी जो है ज्वारीय ऊर्जा के उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र कहलाती है। खरीफ की फसलें कब बोई जाती हैं? तो दक्षिण पश्चिम मानसून के प्रारंभ होने पर खरीफ की फसलें जो हैं बोई जाती हैं। खेती की अनिश्चितता को किससे अपनाकर कम किया जा सकता है? तो खेती की अनिश्चितता को विधिवत कृषि, विविधीकृत खेती, यानी कि अलग-अलग टाइप की खेती आप करें अपने खेत में, उससे खेती की अनिश्चितता को कम किया जा सकता है। चाय की खेती कहाँ पर होती है? तो पहाड़ी ढलानों पर होती है। जल विद्युत गृह कहाँ पर है? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग कोयना में जल विद्युत गृह है। कोयना कहाँ पर है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए किस राज्य में है। जिस राज्य में पवन ऊर्जा विकसित की गई है सबसे ज़्यादा, तो गुजरात राज्य में पवन ऊर्जा सबसे ज़्यादा विकसित की गई है। झूमिंग खेती, झूमिंग खेती जो है वो कौन करते हैं? तो खासी जनजाति के जो लोग होते हैं वो झूमिंग खेती करते हैं। झूमिंग सर्वाधिक कहाँ पर होती है? तो सबसे ज़्यादा विस्तृत रूप से असम साइड में झूमिंग खेती होती है। टोडा जनजाति कहाँ पर निवास करती है? तो नीलगिरी की पहाड़ियों पर टोडा जनजाति निवास करती है। तंबाकू की कृषि के अंतर्गत बृहत्तम क्षेत्र किस राज्य का है? तो तंबाकू की खेती के लिए सबसे ज़्यादा क्षेत्र आंध्र प्रदेश में यूज किया जाता है। तारपीन का तेल कहाँ से मिलता है? तो चीड़ के पेड़ से तारपीन का तेल मिलता है। नागार्जुन सागर बांध परियोजना किस नदी पर है? तो कृष्णा नदी पर नागार्जुन सागर बांध परियोजना है। नागार्जुन सागर बांध परियोजना कृष्णा नदी पर है। नारियल जूट उद्योग कहाँ पर फेमस है? तो केरल में नारियल जूट उद्योग फेमस है। नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो मत्स्य उत्पादन से नीली क्रांति का संबंध है। पेनिसिलिन का निर्माण का मुख्य केंद्र किस शहर में है? तो पिपरी में पेनिसिलिन के निर्माण का मुख्य केंद्र स्थित है।
पोंग बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो व्यास नदी पर पोंग बांध का निर्माण किया गया है। बागान कृषि पैदा करती है तो खाद्योत्तर फसलें जो होती हैं बागान कृषि के द्वारा पैदा की जाती हैं। बिजली का नवीनकरणीय संसाधन क्या है? तो पानी जो है बिजली का नवीनकरणीय संसाधन है। बिरसा, बिश्रामपुर किसके खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो बिश्रामपुर कोयले के उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है। बोकारो इस्पात कारखाने में किस विदेशी देश के सहयोग से उसे बनाया गया है? तो बोकारो इस्पात कारखाना सोवियत संघ के सहयोग से बनाया गया है। भारत का अग्रण्य पेट्रोलियम उत्पादक राज्य कौन सा है? तो भारत का अग्रण्य पेट्रोलियम उत्पादक राज्य है गुजरात। भारत का प्रथम सौर शहर कौन सा है? तो भारत का प्रथम सौर शहर आनंदपुर साहिब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत का सबसे बड़ा चाय उत्पादक राज्य कौन सा है? तो असम भारत का सबसे बड़ा चाय उत्पादक राज्य है। भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त रॉक तंत्र कौन सा है? तो धारवाड़ क्षेत्र जो है भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त रॉक तंत्र है। भारत का सर्वाधिक घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो पश्चिम बंगाल भारत का सर्वाधिक घनी आबादी वाला राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य कौन सा है? तो तमिलनाडु यहाँ पर भारत का सबसे ज़्यादा नगरीकृत राज्य है। गोवा भी है, यहाँ पर गोवा भारत का सबसे ज़्यादा नगरीकृत राज्य है। ऑप्शन के हिसाब से गोवा नहीं था, सिर्फ तमिलनाडु, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है तमिलनाडु यहाँ पर आंसर था, लेकिन अगर देखा जाए तो गोवा यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। भारत किस खनिज के उत्पादन में आत्मनिर्भर है? तो भारत ग्रेफाइट के उत्पादन में आत्मनिर्भर है। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति कौन सी है? तो भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति जो है भील जनजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है? तो भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है। भारत के बीमारू राज्यों में से सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो बीमारू राज्यों में सबसे घनी आबादी वाला राज्य बिहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में नागार्जुन सागर बांध परियोजना है? तो आंध्र प्रदेश में नागार्जुन सागर बांध परियोजना है। भारत के बंदरगाहों का कौन सा एक खुला सागरीय बंदरगाह है? तो भारत के बंदरगाहों में चेन्नई जो है एक खुला सागरीय बंदरगाह है। भारत के राज्यों में किसमें अधिक क्षेत्र में बुआई की जाती है? तो आंध्र प्रदेश में सबसे अधिक क्षेत्र में बुआई की जाती है। भारत के अभ्रक का सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य कौन सा है? तो झारखंड अभ्रक के लिए प्रमुख उत्पादक का राज्य का नाम है। और भारत में उगाई जाने वाली अधिकतर कॉफ़ी किस्म कौन सी है? तो भारत में अरेबिका किस्म की कॉफ़ी उगाई जाती है। भारत किस राज्य में उच्च स्तरीय वाले मोनोजाइट का सबसे अधिक भंडार है? तो मोनोजाइट खनिज का मोनोजाइट का भंडार केरल में है। भारत में कुल्लू घाटी किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो भारत में कुल्लू घाटी सेब की खेती के लिए प्रसिद्ध है। भारत में कॉफ़ी की अधिकतम उत्पादन करने वाला राज्य का नाम क्या है? तो कर्नाटक भारत में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी उत्पन्न करता है। अगला प्रश्न, भारत में कौन सी खाद्य फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और अप्रैल में काट ली जाती है? तो गेहूं जो है भारत में अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है, अप्रैल में काट लिया जाता है। गेहूं कौन सी फसल के अंतर्गत आता है? रबी की खरीफ? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र भारत का चीनी का उत्पादक राज्य है। यहाँ पर उत्तर प्रदेश भी आंसर हो सकता है। भारत में चीनी के प्रथम तीन अग्रणी राज्य कौन से हैं? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु। भारत में जस्ते का अधिकतम उत्पादन किस राज्य में होता है? तो भारत में जस्ते का अधिकतम उत्पादन राजस्थान में होता है। भारत में जूट का सर्वाधिक क्षेत्रफल किस राज्य में है? तो जूट सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल में उत्पादित होता है। तंबाकू उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो आंध्र प्रदेश तंबाकू उत्पादन में पहले स्थान पर है। नगरीय केंद्रों की वर्गीकृत संख्या कितनी है? तो भारत में नगरीय केंद्रों की वर्गीकृत संख्या छः है। भारत में सर्वाधिक उपयोग में आने वाली प्रधान सामान्य अंक फसल कौन सी है? तो सबसे ज़्यादा प्रधान सामान्य अन्न अनाज जो है वो है आपका चावल। भारत में सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन कौन सा राज्य कर रहा है? तो उत्तर प्रदेश यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। सोयाबीन के लिए कौन सा राज्य उत्पादक राज्य की कैटेगरी में है? तो मध्य प्रदेश यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। भारत में धारीवाल लुधियाना के नगर किसके लिए विख्यात है? तो ऊनी वस्त्र के निर्माण के लिए धारीवाल और लुधियाना विख्यात है। भारत लौह अयस्क का निर्यात मुख्यतः किस देश को करता है? तो सबसे ज़्यादा जापान को भारत लौह अयस्क का निर्यात करता है। विश्व में किसका अग्रणी उत्पादक है? तो भारत अभ्रक का अग्रणी उत्पादक है। भारतीय चमड़े का निर्यात सबसे अधिक कहाँ पर किया जाता है? तो पश्चिमी जर्मनी जर्मनी में सबसे ज़्यादा भारत का चमड़ा निर्यात किया जाता है। भिलाई, बुध और राउरकेला में लोहे और इस्पात की उद्योग किस कंपनी, किस पंचवर्षीय योजना की अवधि के दौरान स्थापित हुई थी? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान भिलाई और राउरकेला लोह इस्पात प्लांट में इस योजना के थ्रू इनको शुरू किए गए थे दूसरी पंचवर्षीय योजना में। मध्य प्रदेश के नेपानगर में क्या है? तो अफगा अख अखबारी कागज का कारखाना है मध्य प्रदेश के ने, नेपानगर में। मलिन बस्ती की जनसंख्या किस नगर में सर्वाधिक है? तो मलिन बस्ती की जनसंख्या सबसे ज़्यादा दिल्ली में है। और मुल्ला पेरियार बांध का झगड़ा किन दो राज्यों के मध्य में है? तो तमिलनाडु और केरल के मध्य में मुल्ला पेरियार बांध का झगड़ा है। राजस्थान नहर, जिसको इंदिरा नहर के नाम से जानते हैं, कहाँ से निकलती है? तो सतलुज से निकलती है। राणा प्रताप सागर परियोजना क्या है? तो एक पन बिजली संयंत्र परियोजना है राणा प्रताप सागर परियोजना। किस नदी पर है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। बता दिया मैंने ही। चंबल नदी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राणा प्रताप सागर जो है चंबल नदी पर है। विश्व में दुग्ध उत्पादन में भारत कौन से नंबर पर है? प्रथम नंबर पर है। सबसे तेजी से बढ़ने वाला पौधा कौन सा है? तो यहाँ पर पेड़ की बात हो रही है, ठीक है ना, तो यूकेलिप्टस इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। सबसे पुरानी चालू परिष्करणशाला रिफाइनरी कहाँ पर है? तो दिग्बोई यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। सबसे विशाल चिनाई बांध का निर्माण किस नदी पर है? तो सबसे विशाल चिनाई बांध का निर्माण, इन शॉर्ट चिनाई बांध किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर है। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर है। सेम भूमि किसके लिए प्रसिद्ध है? लोह उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है। सेतु समुद्रम परियोजना किसको जोड़ती है? तो मन्नार की खाड़ी को पाक की खाड़ी से जोड़ती है।
हजारी उर्वरक कारखाना किस पर आधारित है? तो प्राकृतिक गैस पर चलता है ये कारखाना। हल्दिया बंदरगाह कौन सी वस्तु के आयात से प्रसिद्ध है? तो पेट्रोलियम पदार्थ के आयात के लिए हल्दिया बंदरगाह प्रसिद्ध है। कौन से राज्य में है हल्दिया बंदरगाह? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। हापुस आम का मूल स्थान क्या है? तो रत्नागिरी। राज्य का नाम क्या है रत्नागिरी के? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। हीराकुंड परियोजना किस नदी पर है? महानदी पर है, किस राज्य में है? कमेंट करके बताइए। लगातार तीन राज्य आपको बताना है तीन क्वेश्चन के। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए, जिससे जब भी मैं ऑफलाइन वीडियो अपलोड करूं आपको मिल जाए। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके टाइम टेबल याद रखिए। रोज़ सुबह छः बजे वीडियो अपलोड होता है, रोज़ शाम को सात बजे वीडियो अपलोड होता है और रोज़ रात में दस बजे वीडियो अपलोड होता है। ऑफलाइन वीडियो ये तीन टाइम अपलोड होते हैं, आप इनको याद रख के और सारे वीडियोस देखते रहिएगा। लाइव क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप पर डे लाइव क्लास में भी आ सकते हैं। रोज़ सुबह सात बजे, रात में आठ बजे जीके की लाइव क्लास होती है, जिसमें Geography भी कवर किया जाता है। आप आकर लाइव क्लास भी अटेंड कर सकते हैं। तो कमेंट करके बताइए कैसे लगा वीडियो आपके लिए। कमेंट का आपका इंतज़ार है। लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, जिससे आगे आपके दोस्त भी इस वीडियो को देख सकें। और आइए लाइव क्लास में मिलिए, लाइव क्लास में पढ़ते हैं, कुछ अच्छा सीखेंगे आप। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा। कमेंट करके बताइए कैसा लगा वीडियो। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, नमस्कार।